नमस्कार दोस्तों दासर्वी सेंटर चनेल में आप सभी को में स्वागत करता हूँ दोस्तों यह चोटा सा एलेडी टीवी यार उसका पॉब्लम है वाइट डिस्प्ले का और यह चोटा सा फॉल्ड है लेकिन यह टीवी एक मेकानिस भाई ने लेकर आए और यह टीवी आपक का साथ में श्यार करना चाहता हूँ और इसलिए यह वीडियो में आप लोग का साथ श्यार कर रहा हूँ तो पहले आप लोग यह फॉल्ड देख लिजे यह फॉल्ड यह फॉल्ड नहीं बंड़ा है तो यह लेकिन यह टीवी को लगा रहा हूं यह दिकर यह वणा हो गया और स्टैन्बाइ रिलिस करते हैं यह दिकर स्टैन्बाइ मैं रिलिस कर रहा हूं यह दिखे स्टेंबाई रिलीस हुआ और यह स्किन देखिए यह हुआ डिस्पले है तो दोस्तों यह फोल्ट कहां से आ रहा है और यह कौनचा चेक्शन से फोल्ट बोड़ रहा है दोस्तों आप लोग को मैं डिटल्स में बताऊंगा आप लोग अच्छा से यह वीडियो को देखिए यह टीवी छोटा है लेकिन उसका फोल्ट भी छोटा है लेकिन जो निव टेक्शन यह पेनल का बारे में इतना आइडिया भी नहीं तो इन लोगों को लिए यह वीडियो में शेयर कर रहा हूं दोस्तों आप लोग अच्छा से देखिए मौन लगा कर और यह प्यार करते हैं दोस्तों यह टीवी जो लेके आया है उसका कवार नहीं है यह डिस्प्ले और यह मादर बोट यह पावर बोट यह सब खुल के यह जुला में बोर के लेके आया तो आप लोग देखिए यह फॉल्ट को मैं बनाऊंगा यह फॉल्ट कहां से आ रहा है तो चलिए देखते हैं तो पहले तो यह मिटार से चेक करेंगे यह बोल्टेज बगड़ा तो दोस्तों यह टीवी का पेनल जो है आप लोग तो जानते होंगे यह वाइट डिस्प्ले का पॉब्लेम आ रहा है यह पेनल का फॉल्ट है तो पहले हम लोग यह पेनल का से आउट हो रहा है और कौन सा बोल्टेज मिचिंग है तो आप लोग वीडियो का एंतोक मेरा साथ बने रहे हैं और फॉल्ट का बारे में आप लोग को जानका पर ले बोल्टेज को चेक करेंगे और यह मैं पावर को लागा रहा हूं और यह ब्लिंग हुआ अभी रिलीस हो गया और बोल्टेज को देखना जरूरी है पहले बोल्टेज देखना है तो आप लोग देखिए मैं बोल्टेज मेजर कर रहा हूं बोल्टेज आप मिटर को दियान दीजिए मिटर में तो पहले क्या बोल्टेज चेक करना है बीसी सी बोल्टेज को पहले चेक करन जेए तो ये देखिए मितर को आप लोग देखिये मितर। ये बी सी सपलाई है ज़िया बी सी सपलाई है ये फाई बोल का पेनेल है ये फाइप पाइन वाण बोल आरहा है उसका बात क्या देखना है ट्रीय रॉल्ट को डेखना है जो बिड. dramatic supply होता इसका मतलब यह 5 बोल्ड भी ओके है और 3.3 बोल्ड भी ओके है तो अभी क्या देखना है अभी देखिए यह बीजेज बीजेल का सप्लाई देखना है तो यह जगा पर देखिए यह जगा पर बीजेज सप्लाई लेका हुआ है यह bilge supply है देखिए तो bilge supply यह दोस्तो bilge supply voltage नहीए क्योंकि यह bilge supply 20 शे लेकर 30 के अन्दर में рис second JULY को चैसे बैखिए और यह bilge supply नहीं है और यह bilge send supply तो यह दिखर जिरो जिरो फोइन बोल बता रहाई यह involved र यह यह पैनिल चलेगा नहीं 거예요 supply नहीं है BPG people बिकम सापलाई तो यह बीकम सापलाई भी आउट नहीं होगा अबी तो दोस्तों आप लोको समिख में आया यह बिशीशी सब्लाई 5 फाकळ और खाऱ्र और त्रीप선 पैंट tie ऑल भी आघ जो बीडेड की पोडीश पिडीश सपलाई नहीं होता है क्योंकि DC to DC IC, BG supply, BG supply, ABD supply को DC to DC IC जनराट करता है लेकिन ये BG supply नहीं है, BG supply नहीं है, तो ABD supply भी नहीं होगा तो ये 3.3 बोल्ट आ रहा है तो DC to DC IC, 100 में 75% सोस लेना चाहिए DC to DC IC ओके होगा DC to DC IC ओके होगा, इसलिए ये 3.3 बोल्ट आ रहा है लेकिन BG, BG voltage नहीं है, दोस्तो मेरा बात आप लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं और मैं आप लोग को बहुती आच्चा से समझा रहा हूँ लेकिन मैं हिंदी तोरा कम जानता हूँ, लेकिन कोई बात नहीं आप लोग को आप लोग इसारा में समझ जाना दोस्तो तो बिजेल सप्लाई नहीं है, बिजेल सप्लाई नहीं है और यह वाइट डिस्पले बना हुआ है, पिक्चा नहीं बना हुआ है, लेकिन दोस्तो यह जो फोल्ट है, आप लोग आच्चा से देखें, यह फोल्ट में बहुत जल्दी निकाल दूंगा और यह बहुत ही छोटा सा फोल्ट है आप लोक जब इसा फोल्ट में आएगा तो फोल्ट आपको निकलने में बहुत ऐजी होगा दोस्तों आपक लोक अच्छा से देखेगें इल्ट कि या में कि जगाए यह छगापर फिपरप ढाल दिया तो बोल्टेस चेक करने के लिए अच्छा रहेगा यह अंदर साइट का हो गया यह बाहर साइट का हो गया यह बाहर में बोल्टेस तो चेक किया लेकिन यह जगा पर बोल्टेस नहीं मिला है लेकिन अंदर में भी तोड़ा देखना चाहिए अंदर में अभी दोस्तों रात आप बज़ रहा है और आप में थोड़ा काम करने का टाइम में थोड़ा दिक्वत भी होता है आप में पॉब्लेम है तो यह हो गया यह जगा पर हम लोग चेक कर लेंगा यह हो गया टिकोन आइसी यह टिकोन आइसी टिकोन पोसेसर उसको टाइमार कोंट्रोलर से जाना जाता है यह प्रोसेसिंग करता है यह टिकोन आइसी है और यह हो गया डिसी टू डिसी आइसी है तो डिसी टू डिसी आइस यह जतना भी बॉल्ट बीजेज बीजेल बीडी बॉल्टेज यह DC to DC IC आउट करता है तो इसका यह जगा पर बॉल्टेज चेक करेंगे केपासिटर चेक करेंगे और डायट भी चेक करेंगे तो पहले इस तरह आप लोग भी चेक करना जो DC to DC सप्लाई जगा पर बीजेज लाइन भी है और बीजेल लाइन भी है तो बीजेज सप्लाई में अगर केपासिटर सोट होगा तो भी बीजेज सप्लाई आउट ने होगा और बीजेल भी आउट ने होगा और बीजेल सप्लाई भी केपासिटर सोट होगा उसका लाइन में केपासिटर ल तो यह TV चोटा है और फोल भी चोटा है आच्छा से आप लुक देखें और यह वाइट डिस्पले का पॉब्लेम हार्ट टिवि में आता है चोटा है यह बडा यह पॉब्लेम तो एकी होता है और फोल भी एकी होता है लेकिन चेक्षन कुछ अलोग-ालोग होता है यह कोप खराप होने से भी यह वाइट डिस्प्ले का पॉब्लेम आएगा डिसी टू डिसी आइसी खराप होगा तो भी यह वाइट डिस्प्ले का पॉब्लेम आएगा बिशी सी सप्लाई इन नहीं होगा तो भी यह प्रब्लेम आएगा और शॉट होने से तो इसे ही प्रब्लेम आएगा वाई डिस्प्ले का तो आभी देखिए मैं बोल्टेज को मेजर करता हूं अभी और आप लोग भी देखिए तो दोस्ता मैं टीवी को लगा रहा हूं एक पर लगा कर यह बोल्टेज चेक करेंगे यह मैं प्लाक को लगा रहा हूं और लाइन बेगर आच्छा से पहले देख लेना चाहिए कोई जगा पर शॉट बर्ट तो ही नहीं तो यह ठीक है अब यह लाइन लगा कर देखते हैं यह मैं प्लाक को लगा दिया और यह LED ब्लिंक हुआ और उसको अभी standby रिलीज करते हैं दोस्तों डिस्प्ले में आभी कुछ देखने को नहीं मिलेगा क्यूंकि उपर का साइट निचे कर दिया निचे का साइट उपर में लेके आ गया तो ऋब नहीं मिलेगा क्या लेकिन ब्ल्टेस हम लुप चेक करेंगे वह देखने को ज़रूर मिलेगा मिटर में तो पहले उसको standby करते हैं यह standby हो गया और यह ब्रेक लाइट भी one हो गया यह दीगे ब्रेकलाइट one हो गया और आभी ब्ल्टेस को देखना है रात का टाइम है दोस्तों थोड़ा दिककोत होता है अब ही देखी आप अच्छा से देखिए बॉल्टेस में मैंजर कर रहा हूं आच्छा से देखी आप लूग तो पहले PCC सप्लाई को देखते हैं यह PCC अपलाई यह जगा पर एक रेजिस्स लागा हुआ है जो कि विश्बूल्ट रेजिस्टन होता है यह यह अ है 5.5 बॉल्ट बीशी सप्ला है और यह देखिए यह जगा पर यह रेगूलेटर लगा ये दिखिये रेगुलेटर में व्य्त में दिखिए वाईऊ वोल्ट आ रहा है वीच वञा परण में निकाले है में आगे मोट्न निंकाला रहा है और पर ओल्ट ये कोएल लागा हुआ तो अबिटी को switching करने का वाद हरा जगा पर यह जागा है यह पर दायट के हिरा हीध का पार्स that का पोजिटिव सईथ में फबीडी कोश्वाWhy ना चाहिए कर जोबियेव पोजिटिव लाइन में ये हुरलոगी यह जगापर hilar क्या कुर्ण पोजिदीव rubel 0.48, 0.4.7, 0.4.7, यह ABD supply मिल रहा है, यह ABD supply मिल रहा है, 4.8 volt, तो यह voltage से चलेगा नहीं, और यह जो डाइट का negative side, यह negative side ने 5 volt होना चाहिए, दोस्तों यह 5 volt होना चाहिए, कि कोई यह BCC supply है, और यह कोईल का थुरू से यह switching होने का बाद में यह voltage बनता है, यह boosting होने का बाद यह voltage बनता है, यह ABD voltage, तो यह negative side में देखिए, 5 volt होना चाहिए, यह डाइट का negative में, यह 5 volt आ रहा है, उसका मतलब यह डाइट वाके है, लेकिन ABD voltage नहीं मिल रहा है, अभी देखिए, यह जगा पर, यह डाइट का negative होते हुए, यह जगा पर एक resistance लगा हुआ है, मैं आप लोग को तो रहा और जून करके बताता हूँ, यह देखिए, यह जगा पर resistance है, एक resistance लगा हुआ है, यह ABD supply, यह IC, IC का, IC में इन हुआ, तो यह 5 बोल्ट होना चाहिए, उसका बाद यह resistance को चेक करते हैं, यह 5 बोल्ट, यह 5 बोल्ट एक सिरा में बता रहा है, लेकिन दूसरा सिरा में, IC में इन हुआ, लेकिन यह जगा पर, देखिए, यह साइट में, 5 बोल्ट में रहा है, लेकिन यह डाइट का नेगेटिव होते हुए, यह एक 1 बोल्ट का resistance है, यह IC में इन हुआ, तो यह देखिए, यह resistance में बोल्टेस आ रहा है, लेकिन यह बोल्टेस को IC में इन होने नहीं दे रहा है, तो यह resistance को देखते हैं, देखिए, यह resistance 104 बता रहा है, लेकिन यह ohms resistance है, 1 ohms resistance, लेकिन यह जितना बताना चाहिए, लेकिन इतना नहीं बता रहा है, यह देखिए, आप लुक आचास है, यह resistance को चेंज करकर देखते हैं, यह है यह देखिए, बता है. मैं कि ढ़ादीन है, यह सहसे हैं, नहीं लेखिए, यह देखिए, में रहा है. यह जदीन को लेखिए, यह देखिए, यह दुटता है, यह को बता है, रहा है इतना चटा है आक से नजर नहीं आ रहा है दिखिए दोस्तों यह रिजिस्टेंस को डारेक्ट लगा देंगे यह और नुंस रिजिस्टेंस है यह जगा पो डारेक्ट लगा देंगे तो भी होगा और वान डी इसन होगा तो डायडेक्ट लागाने से भी होगा कोई फ़रक नहीं परहेगा दोस्तों गे यह जगा पर यह छटा सा एक उयार है दिए यह चल ता सा उयार को मैं लगा दूंगा यह डायडेक्ट कर दूंगा और डारेक्ट करके भी यह टीवी हो जाएगा तो दिखिए यह अभी मैं लगा रहा हूं यह जगह पर दोस्तों बहुत छोटा लाइन है जो आक्स से नज़र नहीं आ रहा है दोस्तों और यह रात का भी टाइम है कि दोस्तों यह जगह पर एक व्यार से जंपर कर दिया डारेक्ट कि यह वान ओम्स का रेजिस्शन से जो जीलो ओम से होता है देवैं मैंने नहीं लगाया डाइर यह जंपर कर दिया यह जगहपी यह वान ओम्स का रेजिस्शन से लगा हुआ है यह जगह पोड लेकिन वान ओम्स रेजिस्सेंस मैंने नहीं लगाया डाइरेक्ट यह जमपर कर दिया यह जगा पर अभी एक बार लगा कर देखते हैं तो यह मैं प्लाग को लागा रहा हूं यह लाग गिया और यह लाइट भी ब्लिंग हुआ और यह अभी स्टेंडबाइ रिलीस करते हैं यह स्टेंडबाइ रिलीस हो गया और यह देखिए यह बेक लाइट भी वन हुआ यह देखिए बेक लाइट वन हुआ और आभी बॉल्टेस को और देखते हैं तो दोस्तों यह है यह जाग ग्राउंड का साथ काने करते हैं और बॉल्टेस को देखते हैं और यह पहले 5 बॉल्ट को चेक करेंगे कि यह 4.2 बॉल बाता रहा है और यह अभी डी सप्लाइ देखिए यह बीडी सप्लाई पहन गया 13.5 बॉल्ट यह बीडी सप्लाई है और यह जगा पर देखिए दोस्तों यह डाबि लगा हुआ है यह आश्राइद। यील सप्लाई का बॉलग है तो यह डाइट का वर में देखते हैं वीजेल सप्लाई निकल रहा है कि नहीं यह दीकिए वीजेल सप्लाई भी निकल रहा है माइनस जीरो 9.9 बोल्ट अब यह दीकिए यह जगा पर यह डाइट लगा हुआ है उसमें बीजेस का सप्लाई होगा 20 से लेकर 30 का अंदर में होगा बोल्टेस तो यह मैं लगा रहा हूँ यह दीकिए यह 22.9 बोल्ट यह बीजेस अप्लाई है यह बोल्टेस ओके है दोस्तों यह जगा पर हार बोल्टेस अभी जनार ठावा है तो आशा करता हूँ डिस्प्ले बन गया तो क्या करते है यह टीबी को आप करते है आप करने का बाद यह टीबी को गुमाना होगा क्यूंकि यह उपर अला साइट निचे हो गया और निचे का साइट उपर में हो गया तो टीबी को आप कर दे तो आप करके दखते हैं डिस्प्ले बना की नहीं दस्तों टीबी का प्लाग को मैं लग रहा हूँ यह यह साइट में राग दिया रभी लाइन देके देखते हैं इसको भी लगा देते हैं पहले कि यह लग दिया तो दस्तों प्लाक को मैं लगा रहा हूँ देखते हैं डिस्प्ले में क्या बन रहा है अभी यह मैं टीबी को अन कर दिया और अभी स्टेंबाई रिलीस करते हैं अर्षा रिलीस हो गया और यह देखे यह बन गया कि यह जो स्पोट देख रहे हैं आप लोग यह स्पोट वाइक लेने का टाइम में कोई जगा पर ठेस लागा या इसका बजाय से यह जगा पर स्पोट आ गया लेकिन यह जगा पर पिक्चार आएगा लेकिन और यह नो सिगनल का इमेज भी आ गया दोस्तों यह देखें नो सिगनल का इमेज यह देखें नो सिगनल का इमेज झाल